2047 में मेरे सपनों का भारत। हम जिस भारत की आशा करते हैं, उसे विजन 2047 कहा जाता है। यह एक सपना है कि हम 2047 में कैसा भारत देखना चाहते हैं। भारत को आज़ाद हुए 75 साल हो गए हैं और अब हम सोच रहे हैं कि भविष्य में भारत को कैसा बनाना चाहते हैं। आज जब हम अपनी अब तक की उपलब्धियों का उत्सव मना रहे हैं, साथ साथ हम वर्ष 2047 तक भारत को और बेहतर बनाने की योजना भी बनाना चाहते हैं। भविष्य में भारत के लिए शिक्षा और स्वास्थ्य को बेहतर बनाना वास्तव में सबसे महत्वपूर्ण है। हम शिक्षा को सस्ता और सभी क्षेत्रों में उपलब्ध कराने पर काम करें, जिससे हर किसी को सीखने और पढ़ने का मौका मिले। हम चाहते हैं कि हमारे स्कूल इतने अच्छे हों कि दुनिया भर से छात्र यहाँ आकर पढ़ना चाहें और हमारे देश के दूर दराज में रहने वाले छात्र भी अच्छी शिक्षा प्राप्त कर सकें। भारत एक बड़ा देश है और यह वास्तव में अच्छे अस्पताल और डॉक्टर चाहता है। हम चाहते हैं कि हर किसी को अच्छी स्वास्थ्य सेवा मिल सके और वे दूसरे की मदद के बिना अपनी देखभाल करने में सक्षम हो। हमें अपने अस्पतालों को विश्वस्तरीय बनाना होगा और अधिक से अधिक क्लिनिक भी खोलने होंगे ताकि गांव देहात में रहने वाली आबादी चिकित्सा सुविधा प्राप्त कर सकें। वर्ष 2047 तक भारत उपभोक्ता उत्पाद बनाने में सचमुच अच्छा बनना चाहता है। भारत विभिन्न प्रकार की चीजें यहीं अपने देश में ही बनाना चाहता है। ऐसा करने के लिए हमें दूसरे देशों की कंपनियों को भारत में आकर अपने कारखाने स्थापित करना की प्रक्रिया को आसान बनाना होगा। इससे भारत को अपने उत्पाद बनाने और उन्हें दूसरे देशों में भेजने में मदद मिलेगी। भारत को उन्नत तकनीक का प्रयोग करके ऐसे उपभोक्ता उत्पाद बनाने चाहिए जो विश्वस्तरीय हो, जिससे हमारा देश आत्मनिर्भर बनने के साथ साथ विदेशों में भी निर्यात कर सकेगा। इससे भारत के लोगों को रोजगार भी मिलेगा और विदेशी मुद्रा भंडार भी बढ़ेगा। 2047 तक भारत वास्तव में अच्छी सड़कें, राजमार्ग, हवाई अड्डे और रेलवे चाहता है। भारत चाहता है कि यातायात के क्षेत्र भी सर्वश्रेष्ठ बने और इन चीज़ों का निर्माण और सुधार करते समय सावधान रहें और पर्यावरण को नुकसान न पहुंचाएं। भारत ग्रीन पथ नामक विशेष सड़कें बना रहा है जो पर्यावरण के लिए अच्छी हैं।
हम लोगों को ऐसी कारों और वाहनों का उपयोग करने के लिए प्रेरित करने का भी प्रयास कर रहे हैं जो प्रदूषण नहीं फैलाते हैं, ताकि स्वच्छ और स्वस्थ हवा मिल सके। भविष्य में भारत विमान और मिसाइल जैसे हथियार इत्यादि रक्षा उपकरण स्वयं बनाना चाहता है। इससे भारत को अपनी रक्षा करने में मजबूती मिलेगी। भारत इन हथियारों को दूसरे देशों को बेचकर उनसे दोस्ती भी करना चाहता है और इसके लिए प्रयासरत है। हम चाहते हैं कि भविष्य में भारत खेती और पर्यावरण की देखभाल में सर्वश्रेष्ठ बने। भारत एक कृषि प्रधान देश है और आबादी का मुख्य भाग कृषि पर निर्भर है। हम खेती की नई तकनीक और तरीकों का उपयोग करें जो पर्यावरण और स्वास्थ्य के लिए हानिकारक न हो। हम पानी की बचत और प्रबंधन भी करें। भारत सूरज और हवा का उपयोग करके बिजली बनाने की दिशा में तेजी से काम कर रहा है। भविष्य में भारत दुनिया भर के खेलों में वास्तव में अच्छा बनना चाहता है। ऐसा करने के लिए हमें युवाओं में खेल भावना जागृत करनी होगी, प्रशिक्षण के लिए अच्छी जगह और वातावरण बनाना होगा और पूरे देश से प्रतिभाशाली खिलाड़ियों को ढूंढना होगा। इससे लोगों को भारत पर गर्व होगा और बच्चे भी खेलों में अच्छा बनना चाहेंगे। वीडियो अगर अच्छी लग रही हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। भविष्य में भारत टेक्नोलॉजी और कंप्यूटर का उपयोग करने में सर्वश्रेष्ठ बनना चाहता है। हम प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में अग्रणी बनना चाहते हैं और नए विचारों के साथ आना चाहते हैं। हम कंप्यूटर विज्ञान और कृत्रिम बुद्धिमत्ता पर ध्यान केंद्रित करेंगे। सर्वश्रेष्ठ बनने के लिए भारत को अनुसंधान और विकास पर पैसा खर्च करना होगा और यह सुनिश्चित करना होगा कि वे एआई का उपयोग अच्छे और सहायक तरीके से करें। भविष्य के लिए भारत का लक्ष्य एक ऐसा देश बनाना है जहां भ्रष्टाचार न हो, सीमाएं सुरक्षित हों और कोई आतंकवाद न हो। ऐसा करने के लिए भारत को आतंकवाद की मुख्य समस्या को हल करने और सुनिश्चित करने की आवश्यकता है कि भविष्य में हर कोई सुरक्षित महसूस करे। भारत यह सुनिश्चित करना चाहता है कि वर्ष 2047 तक सभी को पीने के लिए साफ पानी और रहने के लिए सुरक्षित जगह मिले। लोगों को यह भी सिखाना होगा कि पानी और पर्यावरण की देखभाल कैसे करें ताकि यह लंबे समय तक चले। हम यह भी चाहते हैं कि दो तक सभी को पक्का घर मिले और महिलाओं को पूरा सम्मान मिले। महिला सशक्तिकरण को प्रोत्साहित करने के लिए हम हर महिला को स्वतंत्र और सक्षम बनाने में कड़ी मेहनत करेंगे। राष्ट्रीय विकास में सभी मिलकर उन्नति की राह तय करें। हम सब मिलकर इस सपने को साकार करने के लिए कठिनाइयों का सामना करेंगे और एक समृद्ध, सम्मानित भारत का निर्माण करेंगे। वर्ष 2047 तक भारत वास्तव में दुनिया में अग्रणी बनना चाहता है। हम स्कूलों और अस्पतालों को बेहतर बनाने, सड़क, रेल, हवाई यातायात और इमारतों को बेहतर बनाने और कारखानों में उन्नत चीजें बनाने पर ध्यान केंद्रित करना चाहते हैं। हम देश की रक्षा, खेती, उद्योग, रोजगार में भी मजबूत होना चाहते हैं और चाहते हैं कि सभी को पर्याप्त बिजली, पानी, स्वच्छ वातावरण मिले। भारत अपने दम पर काम करने में सक्षम होना चाहता है और खेल और प्रौद्योगिकी में भी वास्तव में अच्छा होना चाहता है। हम बाधाओं पर विजय पाने और अपने लोगों को अपने हर काम में सफल बनाने पर गर्व करना चाहते हैं। वीडियो पूरी देखने के लिए थैंक यू. वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें।